aditya l1 mission को लेकर आया बड़ा अपडेट, चालू हुआ ये खास डिवाइस, अब यह सूर्य की हवा को जांचेगा। भारत के पहले सौर मिशन आदित्य l1 को लेकर बड़ी जानकारी सामने आई है। इस मिशन के विंड पार्टिकल एक्सपेरिमेंट के सब payloads solar wind ion spectrometer ने काम करना शुरू कर दिया है। इसरो ने ट्वीट करते हुए बताया कि आदित्य l1 के solar wind ion spectrometer Aditya solar wind particle experiment payload का दूसरा उपकरण चालू है। एस एक लो एनर्जी स्पेक्ट्रोमीटर है, जिसकी मदद से सूर्य की हवा में मौजूद प्रोटॉन और अल्फा पार्टिकल्स को मापा जाएगा। बता दें कि Aditya solar wind particle experiment में दो सब पेलोड्स हैं। पहला एस यानी सोलर विंड आयन स्पेक्ट्रोमीटर, जो कम ऊर्जा वाला स्पेक्ट्रोमीटर है, जो अब चालू हुआ है। वहीं इसका दूसरा sub payloads super therm and energetic particle spectrometer है। ये सौर हवाओं में आने वाले ज्यादा ऊर्जा वाले आयंस की स्टडी करेगा। आदित्य l1 mission को भारतीय स्पेस एजेंसी इसरो ने इसी साल 2 सितंबर को लॉन्च किया था। आदित्य l1 सूर्य पर लैंड नहीं करेगा, ये धरती से 15 लाख किलोमीटर दूर स्थित L1 यानी लैग्रेंज पॉइंट वन पर जाएगा। इस पॉइंट से सूर्य की दूरी चौदह सौ पॉइंट एट फाइव किमी दूर है। इसी पॉइंट से आदित्य l1 सूर्य की स्टडी करेगा। इसरो का ये मिशन करीब चार महीने में पूरा हो पाएगा। इसरो के इस मिशन में कई पेलोड्स हैं। इसमें plasma analyser package for Aditya, PAPA, visible line emission coronagraph, solar ultraviolet imaging telescope, solar low energy X-ray spectrometer, high energy L one orbiting X-ray spectrometer, Aditya solar wind particle experiment और advanced triaxial high resolution digital magnetometers शामिल हैं। आदित्य l1 mission पृथ्वी सूर्य के L1 पॉइंट के करीब हेलो ऑनरबिट में चक्कर लगाएगा। पृथ्वी से इस पॉइंट की दूरी लगभग 15 लाख किलोमीटर है। हेलो ऑनरबिट का साइज ऐसा है जो इस बात को सुनिश्चित करता है कि इसे पृथ्वी से लगातार देखा जा सके। भारत के इस मिशन का मकसद सूर्य के फोटोस्फेयर, क्रोमोस्फेयर और कोरोना पर नजर रखना है, ताकि उससे जुड़ी अहम जानकारियों को पृथ्वी पर भेजा जा सके। भारत का आदित्य मिशन लैग्रेंज पॉइंट पर अकेले नहीं रहने वाला है। उसके साथ international sun earth explorer Genesis mission, European space agency का लीसा पाथफाइंडर, चाइना का चांग फाइव लूनर ऑर्बिटर और नासा का gravity recovery and interior recovery mission भी मौजूद रहने वाले हैं।
वर्तमान में नासा का विंड मिशन सूर्य का अध्ययन कर रहा है। इसके जरिए भेजा गया डाटा कई सारे स्पेस मिशन के लिए बेहद जरूरी है। आदित्य स्पेसक्राफ्ट जिस लैग्रेंज पॉइंट तक जा रहा है, वहां उसके आसपास कोई भी ग्रह नहीं रहने वाला है। सिर्फ अंतरिक्ष का विशालकाय अंधेरा वहां मौजूद होगा। आदित्य एक मिशन की योजना केवल सूर्य के कोरोना का अवलोकन करने के लिए बनाई गई थी। सौर भौतिकी में कोरोना के अत्यधिक उच्च तापमान तक गर्म होने का कारण अभी भी एक रहस्य है। आदित्य एक मिशन में उपग्रह 2 सितंबर 2023 को शुरू हुई। आदित्य की यात्रा अब खत्म हो चुकी है और 400 करोड़ रुपए की लागत से तैयार हुआ ये मिशन दुनिया भर के सैटेलाइट्स को सौर तूफानों से बचाएगा। इस ऐतिहासिक सफलता को लेकर भारत के वैज्ञानिकों को दुनिया भर से बधाइयां मिल रही हैं। बाद में इसरो ने उपग्रह को लैग्रेंजियन पॉइंट L1 के आसपास हेलो कक्षा में स्थापित करने की योजना बनाई। L1 पृथ्वी से 1.5 मिलियन किमी दूर है। यह बिंदु बिना किसी व्यवधान के लगातार सूर्य का अवलोकन करने का लाभ प्रदान करता है, इसलिए मिशन का नाम बदलकर aditya l1 mission कर दिया गया। क्या है वो डेस्टिनेशन जहां पर इसरो का aditya l1 जा रहा है? ये L1 क्या है? क्या ये कोई ग्रह है, कोई उल्कापिंड है या कोई जगह है जहां पर aditya l1 जाकर उसके चारों तरफ चक्कर लगाएगा? जानिए L1 के बारे में सब कुछ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि वीडियो में दी गई सारी जानकारी आप तक पहुंच सके और इसरो के वैज्ञानिकों की मेहनत और प्रयास के लिए comment बॉक्स में जय हिंद जय इसरो जरूर लिखें। दोस्तों, यहां तक कैसे पहुंचेगा आदित्य स्पेसक्राफ्ट, जानते हैं आगे वीडियो में, तब तक वीडियो में बने रहें। लैरेंज पॉइंट यानी L1 यह नाम गणितज्ञ जोसेफी लुई लैरेंज के नाम पर दिया गया है। इन्होंने ही इन लैरेंज पॉइंट्स को खोजा था। जब किसी दो घूमते हुए अंतरिक्षीय वस्तुओं के बीच ग्रेविटी का एक ऐसा पॉइंट आता है जहां पर कोई भी वस्तु या सैटेलाइट दोनों ग्रहों या तारों की गुरुत्वाकर्षण से बचा रहता है। आदित्य l1 के मामले में यह धरती और सूरज दोनों की गुरुत्वाकर्षण शक्ति से बचा रहेगा। लॉन्च के बाद आदित्य 16 दिनों तक धरती के चारों तरफ चक्कर लगाएगा। इस दौरान 5 बार ऑर्बिट बदला जाएगा ताकि सही गति मिले। फिर आदित्य का ट्रांसलैरेंजियन 1 इंसर्शन होगा। यहां से शुरू होगी 109 दिन की लंबी यात्रा। जैसे ही आदित्य l1 पर पहुंचेगा, वह वहां पर एक ऑर्बिट मैन्यूवर करेगा ताकि L1 पॉइंट के चारों तरफ चक्कर लगा सके।